अधिर हमारी सोसाइटी में औरतों को यह कहकर मा बनने के लिए एंकरेच किया जाता है कि मदरोड उन्हें कम्प्लीट करता है पर क्या ये बात सही है या जो औरते मा नहीं बन सकती या फिर मा नहीं बनना चाहती वाकई अधूरी है या किसी औरत को सिर्फ इसलिए बच्चे पैदा करने जाहिए ताकि सोसाइटी उसकी जीवन पर फूरता का ठपा लगा सके पूरुष्प्रदान समाज में औरतों का अस्तित्व और उनकी जिंदगी मदरोड तक समट के रह जाती है ऐसी सोसाइटी में और तो को करियर और अपती परसनल लाइफ पर फॉकस करने के लिए बहुत संगर्श करना परता है इसका सबसे बड़ा रीजन यह है कि सोसाइटी उनके लिए कोई भी सपोर्ट सिस्टम तयार करके नहीं रखता है इस प्रधान परिवारों में भीलाओ के उपर ही बच्चे बड़े करने की भी रिस्पॉंसिविलियर आती है इसी साइटी का पंड़ा बहुत ही क्लियर है या तो परिवार या फिर करियर शायद इसी माइंडसेट के चलते बहुत ही करियर ओर्येंटिस औरते आजकल माल ना बनने का फैसला लेती है लेकिन मज़ेगी बात यह है कि अपनी माइंडसेट चेंज करने की जगे या फिर अपने तोर तरीके बदलने की जगे तो के लिए एक सपोर्ट सिस्टम तयार करने की बजाए ताकि उन्हें अपनी आकांशाओं और अपनी इच्छाओं के साथ किसी प्रकार का कॉंप्रोमाइज ना करना पड़े पैट्रियार्कुल सुसाइटी ऐसी औरतों को गिल्टी फील कराती है उन्हें उनके existence को अधूरा करार देती है और ये mindset सिफ आद्मियों में नहीं, औरतों में भी पाया जाता है लेकिन जो औरत मा नहीं बनती, क्या मा नहीं बन सकती, वो अधूर ही है इस बात में कोई भी सच्चाई नहीं किसी भी इंसान का जीवन पूरा है या नहीं, ये decide करने का हग society को बिल्कुल भी नहीं है पर इसकीजिए, आपके दोस एक पहार चड़के आए हैं और आपने इसके बजाए एक नदी तैरकर पार की तो क्या आपके experience के value सिर्फ इसलिए कम हो जाएगी क्योंकि वो सबसे अलग है नहीं, ठीक इसी तरीके से किसी भी औरत की life या उसका experience के माइने कम नहीं हो जाएगे तिर्फ इसलिए क्योंकि उसके पास motherhood और शादी का shared experience नहीं है motherhood औरतों के जीवन को पूरा करता है इस सोच को अब बदलने की सक जरूर ये बात बिल्कुल सच है कि motherhood हमारी जिंदगी हमेशा के लिए बदल देता है लेकिन ये experience किसी भी औरत को दूसरी औरत से बहतर या कमतर नहीं बनाता वो हमारी सोच है जो एक औरत को कम या हीन या अधूरा महसूस कराती है तो आए इस सोच को बदले और अपनी जिंदगी अपने तरीके से जी और दूसरों को भी जीने की पूरी आजादी है